Hello students, this is Raj Yadav and welcome to Chalak study YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग PGT HISTORY के बारे में आ, उसके सिलेबस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो अभी हाल ही में वैकेंसीज आई हुई हैं EMRS की, ठीक है, उसके बारे में हम लोग PGT HISTORY के सिलेबस के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। चूँकि आपको पता है कि उसकी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें जो इसका सब्जेक्ट पार्ट है उसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल से बात नहीं की गई है। तो इस वीडियो के जरिए हम ये समझने वाले हैं। इस वीडियो के बाद आपको बहुत हद तक ये क्लियर हो जाएगा कि आपको क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ना है और किन टॉपिक्स से और आपको तैयारी कहाँ से करनी है। तो चलिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें सब्जेक्ट नॉलेज के बारे में क्या कहा गया है। जो पार्ट फोर होगा आपका सब्जेक्ट नॉलेज का, ठीक है, PGT और TGT का यहाँ पर क्या कहा गया है। तो हम लोग PGT HISTORY के बारे में देखने वाले हैं। तो जो भी इतिहास के विद्यार्थी हैं वो PGT के बारे में देखेंगे। इसमें यह कहा गया है कि class twelve CBSE unrevised syllabus 2020-21 with difficulty level up to graduation level, ठीक है। तो ये उसमें कहा गया है, यानी कि जो PGT HISTORY के जो स्टूडेंट्स हैं उन लोग को उनका आ, क्या है कि क्लास ट्वेल्थ का वो उनका सीबीएसई जो कि NCERT का जो सिलेबस है वो होगा, और डिफ़िकल्टी लेवल क्या होगा, ग्रेजुएशन लेवल का उनका डिफ़िकल्टी लेवल होगा। कहने का मतलब है कि जो ट्वेल्थ तक का उनका सिलेबस जो होगा वो ट्वेल्थ का होगा, यानी ट्वेल्थ के अंदर का उनका सिलेबस आएगा, टॉपिक वहाँ से रहेंगे, लेकिन जो डिफ़िकल्टी है क्वेश्चन की जो डिफ़िकल्टी लेवल है वो ग्रेजुएशन लेवल यानी कि हाई लेवल की रहेगी, ठीक है। तो आपको कुछ इस तरह से तैयारी करनी है कि आपकी हाई लेवल की तैयारी हो सके। तो उसके लिए आपको जैसे कि यहाँ का सीबीएसई का सिलेबस दिया गया है, तो आपको कौन सी बुक पढ़नी है, आपको पढ़नी है NCERT की, ठीक है। आप किसी भी स्टेट से रिलेटेड हो, आप किसी भी स्टेट के बोर्ड से पढ़े हो, लेकिन आपको तैयारी NCERT से करनी है। सबसे बेस्ट बुक यही है, क्वेश्चन इसी के सिलेबस से बनेंगे। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको सबसे पहले सिक्स टू ट्वेल्व तक की बुक बहुत अच्छे से पढ़ लेनी है NCERT की, जो आपकी हिस्ट्री की बुक होगी, ठीक है। तो जो भी हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं वो हिस्ट्री की बुक अच्छे से पढ़ेंगे। सिक्स से लेकर के ट्वेल्व तक की जो हिस्ट्री की बुक है वो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। उसके बाद अगर आपके पास समय बचता है तो आप ग्रेजुएशन की अपनी बुक पढ़ सकते हैं। ग्रेजुएशन की फर्स्ट ईयर से लेकर जो फाइनल ईयर तक की जो आपकी हिस्ट्री की बुक होगी उसको आप लोग अच्छे से रिवाइज़ कर सकते हैं। तो इतना आप लोग पढ़ लेंगे तो आपका एक भी टॉपिक नहीं छूट पाएगा। तो इस वीडियो में मैं ये बताने ये बताने वाला हूँ कि अगर उनको टॉपिक में डिवाइड कर लिया जाए तो आपके क्या-क्या टॉपिक बनेंगे, उनसे क्या-क्या सब सब टॉपिक बनेंगे और आपको किस तरह से आपकी तैयारी करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो सबसे पहले चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड नए नए अपडेट्स आपके लिए लाता रहता हूं और EMRS के बारे में भी आगे की जितनी भी जानकारियाँ होंगी, जितने भी अपडेट्स होंगे वो इसी चैनल पर आपको मिल जाएंगे। तो चैनल को प्लीज़ subscribe जरूर कर लीजिएगा। आइए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो स्टूडेंट्स, ये जो सिलेबस है वो EMRS की ऑफिशियल नोटिफिकेशन या ऑफिशियल सिलेबस नहीं है, ठीक है। लेकिन इस सिलेबस को देखने के बाद आपको बहुत हद तक ये आइडिया हो जाएगा कि आपको क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, क्योंकि इत-, इसमें जितने भी टॉपिक मैं बताने वाला हूँ वो सभी टॉपिक्स जो हैं वो आपके, अ, जो भी NCERT के सिलेबस में है वो सिलेबस से कवर करते हैं। जो भी टॉपिक उन सिलेबस को मैच करेंगे उनके बारे में मैं इसमें बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या टॉपिक देख लेना है, जो पूरा ऐतिहासिक संस्कृतियां हैं उनके टॉपिक आपको देख लेने हैं। इस टॉपिक के अंतर्गत क्या-क्या सब टॉपिक्स दिए गए हैं आइए देखते हैं। तो इसमें सबसे पहले दिया गया है पूर्व पाषाण युग, मध्य पाषाण युग, नव पाषाण युग, इसके बारे में पढ़ लेना है आपको और इनकी क्या प्रमुख विशेषताएं हैं ये पढ़ लेना है, ठीक है। उसके बाद आपका आ जाता है सिंधु घाटी की सभ्यता। तो सिंधु घाटी की सभ्यता में क्या-क्या चीज़ें दी हुई हैं, जैसे कि यहाँ न-, नगर नियोजन, धार्मिक जीवन और सामाजिक जीवन, ये आपको पढ़ना है। ये आपको सिक्स्थ के बुक में मिलेगा, तो आपको बुक पहले प्रीफर करना है, ठीक है। आप, अ, भले बाद में अपने बुक कंप्लीट करने के बाद बाद में जो भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, मॉडल क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, प्रीवियस ईयर के सॉल्व करना है, वो करते रहें, लेकिन सबसे पहले आपको अपना बेस मजबूत करना है और वो आपका बेस बनेगा NCERT के बुक से। आगे है वैदिक काल, पूर्व वैदिक काल एवं उत्तर वैदिक काल, सामाजिक दशा, धार्मिक दशा, आर्थिक दशा और राजनीतिक दशा। इसके बाद धार्मिक आंदोलन, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, भागवत धर्म, शैव धर्म, हिंदू धर्म के पुनर्गठन में शंकराचार्य का योगदान। आगे आपका आ जाता है मौर्य साम्राज्य, ठीक है। यहाँ पर मौर्य साम्राज्य में राजनीतिक इतिहास है, अशोक का मूल्यांकन, समाज एवं संस्कृति, गुप्त राजवंश, राजनीतिक इतिहास, कला, धर्म, दर्शन एवं समाज, गुप्तोत्तर काल में आर्थिक एवं सामाजिक परिवर्तन, चोल वंश, उसके बाद है चोल वंश का राजनीतिक इतिहास, चोल प्रशासन, उत्तर भारत की राजनीतिक एवं सामाजिक स्थिति, यानी कुल मिलाकर के ये जो है 800 से लेकर के 1200 ईस्वी तक की जो स्थिति है उसको आपको पढ़ना है। फिर उसके बाद आपका आ जाता है तुर्क आक्रमण। तुर्क आक्रमण पे हम लोग आ जाते हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से काफ़ी सारे, अ, मल्टीपल क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ पर आपको पढ़ना है महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी, दिल्ली सल्तनत की स्थापना, कुतुबुद्दीन ऐबक की उपलब्धियाँ, इल्तुतमिश के स-, का सल्तनत शासकों में स्थान, रजिया सुल्तान, ठीक है। फिर म-, मध्यकालीन भारतीय इतिहास में उसका महत्व, बलबन की प्रारंभिक कठिनाइयाँ, बलबन का राजस्व सिद्धांत, खिलजी क्रांति एवं उसका महत्व, अलाउद्दीन खिलजी का साम्राज्य विस्तार, बाजार मू-, बाजार मूल्य नियंत्रण, उसकी नीति जो है, फिर है भू राजस्व सुधार, दक्षिण नीति। उसके बाद आ जाता है तुगलक वंश। अ, तुगलक वंश में क्या क्या है, गयासुद्दीन तुगलक, उसका जीवन चरित्र एवं उपलब्धियां, मोहम्मद, अ, मोहम्मद बिन तुगलक, उसकी विभिन्न योजनाएं, मोहम्मद बिन तुगलक का समीक्षात्मक मूल्यांकन। फिर है फिरोज शाह तुगलक, तैमूर आक्रमण एवं उसका प्रभाव, बहमनी राजवंश, ठीक है। उसके बाद दिया गया है तुगलक का समीक्षात्मक मूल्यांकन, फिरोज शाह तुगलक, तैमूर आक्रमण में उसका प्रभाव, बहमनी राजवंश, विजयनगर, विजयनगर से भी क्वेश्चन बनते ही हैं तो इस पॉइंट को अच्छे से देखिएगा। सैयद एवं लोधी वंश, मुगल वंश, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब, इन सबको तो अच्छे से आपको बिल्कुल ही घोल करके आपको पी जाना है, ठीक है। ये जितने भी मुगल साम्राज्य के जितने भी यहाँ पर दिए गए हैं वंश, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब, इन सबसे मल्टीपल क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। फिर आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। इनकी सांस्कृतिक एवं आर्थिक दशाएं, मुगल साम्राज्य का पतन और मराठा अभ्युदय, ठीक है। मराठा अभ्युदय यहाँ पर दिया गया है। अब आगे देख लेते हैं आगे क्या दिया हुआ है। मराठों के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। मुगल साम्राज्य का पतन और मराठा अभ्युदय। फिर है छत्रपति शिवाजी का जीवन चरित्र उपलब्धियाँ। उसके बाद आ जाते हैं आधुनिक कालीन भारतीय इतिहास में। आधुनिक कालीन भारतीय इतिहास में क्या क्या है? भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन, भारत में ब्रिटिश शासन के राजनीतिक एवं आर्थिक प्रभाव, सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह, उसके कारण, स्वरूप एवं परिणाम, परिणाम क्या हुए वो, उन्नीसवीं शताब्दी में पुनर्जागरण तथा सामाजिक आर्थिक आंदोलन, स्वामी दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, अरविंद घोष, एनी बेसेंट एवं रविंद्रनाथ टैगोर, राष्ट्रीय आंदोलन एवं स्वतंत्रता संग्राम में महात्मा गांधी का योगदान, स्वतंत्रता की प्राप्ति, देश का विभाजन और उसके बाद भारत, उसके बाद का भारत, ठीक है, स्वतंत्रता के बाद का भारत, वहाँ से लेकर के सन 2000 तक। अब इसके बाद भी कुछ टॉपिक रह जाते हैं, तो आपके उसके बाद के टॉपिक कुछ इस तरह से होंगे। तो स्टूडेंट्स उसके आगे पॉइंट्स जैसे कि और आगे उससे पहले आप इसको देख लीजिएगा। ये जो है इंडियन नेशनल मूवमेंट जो है उसको अच्छे से पढ़िएगा। नेशनल मूवमेंट से अलग अलग जो नेशनल मूवमेंट हैं, राइज ऑफ गांधी, फिर non cooperation, Khilafat movement, civil disobedient and disobedience and quit India movement यानी भारत छोड़ो आंदोलन। तो ये सभी जितने भी आंदोलन हैं उनके बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट आपका आ जाएगा द फ्रेंच रिवॉल्यूशन। चूँकि आप पीजीटी के लिए दे रहे हैं तो आपके पीजीटी में ये टॉपिक जो है आपके होने चाहिए। तो यहाँ पर है फ्रेंच रिवॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंच रिवॉल्यूशन। यहाँ पर कॉज, कॉज उसके रोल ऑफ फिलोसोफर्स, तो इसमें फिलोसोफर्स के क्या क्या रोल रहे हैं और फ्रेंच रिवॉल्यूशन के क्या क्या कारण रहे हैं वो आपको पढ़ना है। Role of philosophers, impact of the revolution, यानी कि जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन था उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति का क्या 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 प्रभाव पड़े वो आपको पढ़ना है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में आपका आ जाता है socialism in Europe and the Russian revolution, यानी कि जो रशियन क्रांति जो है उसके बारे में जो 1917 की बात है उसके बारे में आपको पढ़ना है, उसके कॉज, ठीक है, उसके बाद consequences and impact of revolution, तो उस रिवॉल्यूशन का, उस क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा वो आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका आ जाता है rise of the fascism in Italy and Nazism in Germany. जो इटली का फांसीवाद था, ठीक है, इटली का जो फांसीवाद था, जर्मनी का जो नाजीवाद था, उसके बारे में आपको पढ़ना है। Hitler and the second world war, तो ये वर्ल्ड वॉर्स के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बारे में पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। हिटलर के बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए, Hitler and the second world war इस करना है। तो सभी एग्ज़ाम्स में लगभग सेम टॉपिक होते हैं और यहाँ तक कि जो सोशल साइंस की जो TGT के एग्ज़ाम्स होंगे उनके जो हिस्ट्री के टॉपिक्स हैं और आपके PGT के हिस्ट्री की टॉपिक्स हैं वो लगभग समान रहती हैं। अंतर सिर्फ इतना रहता है कि इसके सब टॉपिक्स बढ़ जाते हैं, ठीक है। टॉपिक के अंदर जो सब टॉपिक है बहुत डिटेल से पूछा जाता है और क्वेश्चन का लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। एग्जाम में जो भी क्वेश्चन का पैटर्न होगा, क्वेश्चन का जो लेवल होगा, कठिनाई का स्तर होगा वो बढ़ जाता है। तो आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कीजिएगा। और एक बार फिर से मैं बता दूं, जैसा मैंने कहा कि आपको तैयारी के लिए सबसे पहले क्या करना है, अपने सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की NCERT की बुक आपको बहुत अच्छे से पढ़ डालनी है, ठीक है, सिक्स लेकर ट्वेल्थ तक की। और इसके अलावा ये पढ़ लेने के बाद आपको अपने जो कॉलेज की आपकी बुक होगी फर्स्ट ईयर से लेकर के फाइनल ईयर तक की, उसको आपको पढ़ लेनी है। तो बहुत हद तक आपको बहुत ज़्यादा आपके सिलेबस जो है वो क्लियर हो जाएंगे। तो ये थे कुछ टॉपिक, इन्हीं टॉपिक की मदद से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो ठीक है, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। साथ ही इस चैनल को subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से टीचिंग एग्जाम से रिलेटेड जो अपडेट्स है आपको देता रहता हूं, तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इस वीडियो में बस इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।